प्रदेश वन निगम उपाध्यक्ष सूरत नेगी ने काफनू में निर्माणाधीन विष्णु दुर्गा मंदिर का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि विष्णु दुर्गा मंदिर काफनू के निर्माण के लिए सरकार की ओर से हर संभव आर्थिक सहायता प्रदान करने का प्रयास करवाएँगे। इसके अलावा विष्णु दुर्गा मंदिर में आधुनिक कम्युनिटी हॉल का निर्माण किया जाएगा। वे इन दिनों भाजपा द्वारा मिशन रिपीट के लिए प्रदेश भर में चलाए गए महाजन संपर्क अभियान के तहत भावा वैली के काफनू, यांगपा, क्राबा, हुरी सहित अन्य गाँव के दौरे पर है। इस दौरान उन्होंने केंद्र और प्रदेश सरकार की उपलब्धियों को जन जन तक पहुँचाया। जनसभाओं को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि भाजपा समाज के आखिरी छोर में बैठे व्यक्ति को समृद्ध बनाने के लक्ष्य से राजनीति कर रही है। उन्होंने कहा कि भावा वैली के लोगों की भावा मूद की सड़क निर्माण की मांग वर्षों पुरानी है, लेकिन उनका भावा वैली के लोगों की इस मांग को पूर्ण करवाने का लक्ष्य है। उन्होंने कहा कि प्रदेश की वर्तमान सरकार ने सत्ता में आने के बाद भावामुद सड़क निर्माण की सभी अड़चनों को दूर कर इसके निर्माण की तैयारी कर ली है और जल्द ही इस सड़क का निर्माण शुरू करवाया जाएगा। उन्होंने कहा कि हाल ही में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने महिलाओं को परिवहन निगम की बसों में पचास फ़ीसदी किराया और 125 यूनिट बिजली का बिल सहित प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में पानी के बिल माफ़ करने की घोषणा कर लोगों को बड़ी राहत प्रदान की है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के नेतृत्व वाली भाजपा सरकार वृद्धा पेंशन की आयु सीमा को घटाकर 60 वर्ष कर एक ऐतिहासिक निर्णय ले चुकी है। Apple News के लिए भावानगर से संदीप शर्मा की रिपोर्ट।
भारतीय जनता पार्टी के हिमाचल प्रदेश का जो महासंपर्क अभियान है और जिसको हम पदयात्रा भी कहते हैं, उस कार्यक्रम के अंतर्गत हम सभी लोग पिछले पाँच दिनों से जिला किन्नौर का जो पदयात्रा है निचार ब्लॉक से शुरू किया है और रूपी पंद्रह बीस करने के बाद आज बाबा वैली का प्रवास है। इस पदयात्रा का एक ही उद्देश्य है कि जहाँ पिछले चार साल हमारी जो सरकार रही है, उन चार साल की उपलब्धियों को जनता के बीच में बताना और उसके साथ साथ जनता की समस्याओं को सुनना और हमारे त्रिदेव हो, ग्राम केंद्र अध्यक्ष हो, उनके घरों में पटिका, नाम पटिका लगाना और घरों में झंडे लगाना, ये हमारे इस पदयात्रा का मुख्य उद्देश्य है। और मुझे आज इस बात की खुशी है कि पूरे पदयात्रा में भारी तादाद में जनता आ रही है और इससे कहीं ना कहीं इस बात को आ, साबित करता है कि पिछले चार साल जयराम की सरकार ने किन्नौर का विकास किया है और कोई एंटी इनकम्बेंसी मुझे इस क्षेत्र में दिखता नहीं है। सभी लोग जो है पार्टी के उपलब्धियों से खुश हैं।